श्री सदगुरु महाराज की जय। संत मत के वर्तमान आचार्य पूज्यपाद महर्षि हरिनंदन परमहंस जी महाराज का जीवनवृत्त एवं व्यक्तित्व। छोटे लाल दास जी महाराज के शब्दों में, गुरु संगति गुरु होई सो। महर्षि हरिनंदन अभिनंदन ग्रंथ से। महाजनस्य संपर्कः कस्य नोन्तिकारकः पद्म पत्र स्थितं तोयं दते मुक्ताफल श्रियम पंचतंत्र। गुरु को कीजे दंडवत कोटि कोटि प्रणाम, कीट न जाने भृंग को करि ले आपु समान। सेवक सेवा में रहे अनत कहूँ मत जाए, दुख सुख सिर ऊपर सहे कहे कबीर समुझाए। संत कबीर साहब। संत मत सत्संग के वर्तमान आचार्य पूज्यपाद महर्षि हरिनंदन परमहंस जी महाराज मेरे बड़े गुरु भाई होने के कारण मेरे लिए गुरु तुल्य ही हैं। मैं अपने सदगुरु पूज्यपाद महर्षि मेही परमहंस जी महाराज के पावन चरणों में जमीन पर दोनों घुटनों और सिर को टेक कर प्रणाम किया करता था। इसी प्रकार मैं वर्तमान आचार्य श्री को भी प्रणाम किया करता हूँ। जब मैं इनके पास जाता हूँ तब ये मेरे प्रणाम करने के पहले ही मेरे लिए दोनों हाथों को जोड़ लेते हैं और कभी-कभी मुझे देखकर खड़े भी हो जाते हैं। जब मैं इन्हें प्रणाम कर रहा होता हूँ तब ये कभी-कभी अपने उपस्थित सेवकों को संकेत से मुझे प्रणाम करने का आदेश करते हैं। इनके पास जाने पर ये मुझे बैठने के लिए सेवक से कुर्सी दिलाते हैं, परंतु मैं इनके सामने कुर्सी पर नहीं बैठता हूँ। दी गई कुर्सी को हाथों से प्रणाम करके नीचे फर्श पर बैठ जाता हूँ। जब मैं इनके पास से प्रणाम करके के आने लगता हूँ तब ये अपने सेवक से मुझे प्रसाद के रूप में फल आदि कुछ अवश्य दिलाया करते हैं। जब कभी मैं इनके पास बैठा रहता हूँ तब ये उपस्थित सत्संगियों और दर्शनार्थियों के समक्ष मेरी प्रशंसा के दो चार शब्द अवश्य बोले देते देते हैं। किन्हीं विचारक ने कहा है, आपस में मिलजुल कर रहने के लिए अपने से छोटे को स्नेह तथा अपने से बड़े को आदर देना चाहिए और समान उम्र वाले के साथ मित्र भाव रखना चाहिए। बड़े गुरु भाई सदैव आदरणीय होते हैं, उनका अपमान करना बड़ा भारी अपराध है। इसीलिए संत चरणदास जी अपने एक दोहे में बड़े गुरु भाई का आदर करने की शिक्षा दे रहे हैं। देखिए, गुरु भाई को पूजिए, धरिए चरणन शीश, चरणोदक फिर लीजिए, गुरुमत विश्वावीस। आचार्य श्री मुझसे 18 वर्ष के बड़े हैं। इनका जन्म सन उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हुआ है और मेरा जन्म उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में गुरुदेव से दीक्षा ली है और मैं सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। ये उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी से गुरुदेव के जीवन काल 8 जून उन्नीस सौ छियासी ईस्वी तक लगातार उनकी सेवा में अहर्निश निष्ठा और सच्चाई के साथ लगे रहे। मैं महर्षि मेही आश्रम कुप्पाघाट में 25 वर्ष तक रहा और वहां के शांति संदेश प्रेस में छपने वाली पुस्तकों तथा शांति संदेश मासिक पत्रिका के प्रूफ संशोधन का कार्य करता रहा। सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी से 8 जून सन उन्नीस सौ छियासी ईस्वी तक मैं गुरुदेव के सानिध्य में रहा और शांति संदेश प्रेस का कार्य करने के साथ साथ अतिरिक्त समय में उनकी भी कुछ न कुछ सेवा करता रहा। अब मैं भागलपुर नगर के ही बरारी मोहल्ले के निकट स्थित संत नगर में अपने आवास में रहता हूँ। यह संत नगर महर्षि मेही आश्रम कुप्पाघाट से पूरब की ओर लगभग एक चौथाई किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है। आचार्य श्री गैरिक वस्त्र धारण करते हैं। गुरुदेव ने ही इन्हें सन्यासी का वस्त्र धारण कराया है। मैं सादे वस्त्र में ही रह, रहा करता हूँ। गुरुदेव ने मुझे कभी नहीं कहा कि तुम भी गैरिक वस्त्र धारण कर लो। मैंने भी उनसे कभी गैरिक वस्त्र की मांग नहीं की। आचार्य श्री लोगों को संत मत सत्संग में दीक्षित भी क्या करते हैं। मुझे गुरुदेव से दीक्षा देने का अधिकार नहीं मिला है। आचार्य श्री सत्संग प्रचार भी क्या करते हैं, परंतु मैं सत्संग प्रचार नहीं कर पाता हूँ क्योंकि मैं सांस के रोग से ग्रस्त रह, रहा करता हूँ। यदि गुरुदेव मुझे धर्म प्रचार करने का आदेश दे देते तो वे मुझे अवश्य ही धर्म प्रचार करने की शक्ति भी प्रदान कर देते। आचार्य श्री स्वाध्याय प्रेमी भी हैं। ये धर्म दर्शन और अध्यात्म ग्रंथों का अध्ययन करते रहते हैं। समय पर ध्यानाभ्यास, स्तुति, प्रार्थना और अभ्यागतों से मिलने जुलने का काम भी ये कर लिया करते हैं। गुरुदेव और संतों के बताए मार्ग पर ये पूरी श्रद्धा के साथ चला करते हैं। अस्वस्थ रहने पर भी सत्संग प्रेमियों के आमंत्रण पर सत्संग कराने के लिए अवश्य चले जाते हैं। आचार्य श्री को जो कुछ भी लिखते हैं बहुत सोच विचार कर लिखते हैं। इनकी हिंदी भाषा बहुत अच्छी है। कभी कुछ लिखते हैं तो मुझे दिखाते हैं और कहते हैं कहीं कुछ भाव या भाषा संबंधी त्रुटियां हों तो सुधार दें। यह इनके व्यक्तित्व की महत्ता ही है कि मुझ जैसे छोटे व्यक्ति को भी ये आदर दिया करते हैं। श्री नारायण स्वामी ने ठीक ही कहा है, ईश्वर भक्त की पहली पहचान यह है कि वे स्वयं सम्मान नहीं चाहते, परंतु दूसरों को सम्मान दिया करते हैं। नारायण हरि भक्त की प्रथम यही पहचान, आपु अमानी होए रहे देत और को मान। जो स्वयं आदर न चाहकर दूसरों को आदर दिया करता है, वह समाज, गुरु, से देवता और ईश्वर सबका प्यारा हो जाता है। भगवान श्री राम भरत से जिसे संतों के लक्षण बतलाते हुए कहते हैं, सब ही मान प्रद आपु अमानी, भरत प्राण शम मम ते प्राणी। श्री रामचरितमानस उत्तरकांड। आचार्य श्री के नाम से जितनी भी पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं वे सब इनके प्रवचनों के संकलन हैं। मैंने कभी इनके प्रवचनों के संकलन की दो पुस्तकों का पूरा का प्रूफ संशोधन कर दिया था। इन दो पुस्तकों के नाम है पूर्ण सुख का रहस्य और अंतर अजब विलास। इन दोनों पुस्तकों का संगणकीय अक्षरांकन और संपादन बिहार के प्रसिद्ध साहित्यकार श्री प्रफुल्ल चंद्र ओझा जी के विद्वान सुपुत्र श्री आनंदवर्धन ओझा जी पटना नगर ने किया था और छपाई का काम डॉक्टर गुरु प्रसाद जी शांति संदेश मासिक पत्रिका के वर्तमान संपादक ने कराया था। आचार्य श्री बिल्कुल सरल हिंदी भाषा में प्रवचन किया करते हैं, जिसे कम पढ़े लिखे लोग भी आसानी से समझ पाते हैं, चाहे लाखों श्रोताओं की ही भीड़ क्यों न हो। ये अस्थिरता और सहज भाव से बोलते हैं। पूर्व तैयारी करके ये कभी प्रवचन नहीं करते। सत्संग के सभा मंच पर आसानी आसीन होने पर इन्हें जो सहज स्फूर्णा होती है वही ये बोलते हैं। इनका प्रवचन संत वाणियों के आधार पर हुआ करता है, जिनमें कभी-कभी ये गुरुदेव के मधुर संस्मरण सुनाते हैं और कथाओं तथा दृष्टांतों के द्वारा अपनी बातों को स्पष्ट करते हैं। ये बड़े निर्भिमानी संत हैं। अपने से छोटे महात्माओं का भी बड़ा आदर क्या करते हैं। लाखों श्रोताओं के बीच भी ये सभा मंच से अपने से छोटे महात्माओं के लिए कहते हैं कि ये मुझसे विशेष जानते हैं, इनके सामने मेरा ज्ञान बहुत थोड़ा है।
गुरुदेव के जीवन काल में आचार्य श्री ने गुरुदेव की सेवा करते हुए कुछ दिनों तक आश्रम स्थित शांति संदेश प्रेस के प्रबंधक का भी काम संभाला था। ये बड़ी सावधानी तथा सच्चाई के साथ प्रेस के आय व्यय का हिसाब रखा करते थे। प्रेस कर्मचारियों के प्रति इनका बड़ा सद्भाव तथा सहानुभूति पूर्ण व्यवहार हुआ करता था। प्रूफ संशोधन करने की कला मुझे आचार्य श्री ने ही सिखाई थी। आचार्य श्री ने अनेक वर्षों तक गुरुदेव की रसोई बनाने की सेवा की है। कभी कभी ये गुरुदेव को व्हीलचेयर में बिठाकर आश्रम परिसर में टहलाया करते थे। कभी कभी आश्रम में अपराह्न काल में रामचरितमानस आदि धर्म ग्रंथों का पाठ करके गुरुदेव को सुनाया करते थे और कभी कभी गुरुदेव की मोटर गाड़ी के चालक का भी काम किया करते थे। आचार्य श्री गुरुदेव के बड़े मुंह लगे सेवक शिष्य थे। जिस प्रकार बच्चा अपने माता पिता से हिल मिलकर बातचीत करता है, उसी प्रकार ये भी गुरुदेव से हिल मिलकर बातचीत करते थे। गुरुदेव से बातें करने में तथा उनसे कुछ कहने या कुछ पूछने में इन्हें कुछ भी भय संकोच नहीं हुआ करता था। गुरुदेव इन पर यदि कभी कभार बिगड़ जाते, इनको डांट फटकार लगाते तो इनको कुछ भी दुख नहीं होता था। ऐसी स्थिति में भी इनका मुखमंडल मुरझाता नहीं था, प्रसन्न ही नजर आता था। यह उत्तम सेवक की पहचान है। संत कबीर साहब अपनी एक साखी में कहते हैं, उल्टे सुलटे वचन कहे शिष्य न माने दुख, कहे कबीर संसार में सो कहिए गुरुमुख। गुरुदेव ने अपनी पदावली में सेवक शिष्य के कर्तव्य बतलाते हुए कहा है कि शिष्य गुरु से असत्य भाषण नहीं करे, उनसे किसी बात का दुराव छिपाव नहीं करे, उनके प्रति उसका ऐसा व्यवहार हो कि उसे उनके प्रेम रूपी अमृत का पान कराने का अवसर मिल सके। उसे उनसे सदैव मधुर वचन बोलना चाहिए और उसे उनके प्रति कभी कोई अहंकारपूर्ण व्यवहार नहीं करना चाहिए। गुरु के प्रति अहंकारपूर्ण व्यवहार करने वाले शिष्य के सारे सद्गुण नष्ट हो जाते हैं और उसकी सारी उन्नतियां भी रुक जाती हैं। ऐसा शिष्य जन्म मरण के चक्र में ही पड़ा रह जाता है, उससे छुटकारा प्राप्त नहीं कर पाता। गुरु से कपट कछु नहीं राखो, उनके प्रेम अमेय को चाखो। मीठी बोल बोलियो उनसे, अहंकार से सब कछु विनसे। सो उनसे कहूँ करियो नाही, नहीं तो रहियो भव ही माही। आचार्य श्री गुरुदेव के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन सम्यक रूप से और सच्चाई के साथ किया करते थे। सच्चे शिष्य के लक्षणों की कसौटी पर ये खड़े उतरते थे। ये अपनी शारीरिक सुख सुविधाओं का ख्याल न करके गुरु की सेवा में लगे रहते थे। गुरु आज्ञा का उल्लंघन ये कभी भी नहीं करते थे। एक बार आचार्य श्री किसी कारणवश गुरुदेव से अलग होकर ऋषिकेश चले गए थे। इस अवधि में गुरुदेव इनके वियोग में दुखी रहा करते थे। एक दिन मैंने देखा कि गुरुदेव अपने पलंग पर चित लेटे हुए हैं, उनकी आंखों में अश्रु की धारा बह रही बह रही है और श्रीमुख से बोल रहे हैं, हरिनंदन, तुम ऋषिकेश से जल्द आश्रम लौट आओ। जिस प्रकार वन में चरने के लिए गई हुई गाय को गोठ में बंधे अपने प्यारे नवजात बछड़े की सतत याद आती रहती है, उसी प्रकार तुम भी मुझे याद आ रहे हो। इस प्रसंग से पता चल जाता है कि आचार्य श्री गुरुदेव से के कितने प्यारे थे। कुछ दिनों के बाद गुरुदेव ने अठगामा ग्राम नौगछिया अनुमंडल के निवासी श्री सिपाही दास जी को, आचार्य श्री को ऋषिकेश आश्रम ले आने के लिए भेजा। श्री सिपाही दास जी गुरुदेव के बड़े प्यारे भक्त थे। वे गुरुदेव का आदेश पाकर ऋषिकेश गए और आचार्य श्री को आश्रम कुप्पाघाट ले आए। एक बार गुरुदेव ने आचार्य श्री से कहा था, बेटा हरिनंदन, संत मत ही मेरी गति है। आचार्य श्री ने गुरुदेव के साथ नेपाल सहित भारत के अनेक प्रांतों की यात्राएं अनेक बार सत्संग प्रचार के क्रम में की है और आज भी कर रहे हैं। इनकी यात्रा कभी निजी मोटर गाड़ी से, कभी ट्रेन से और कभी हवाई जहाज से भी होती है। सत्संग यात्रा के क्रम में इन्हें विभिन्न धार्मिक संप्रदायों के बड़े बड़े महात्माओं से भी भेंट और उनसे बातचीत करने का अवसर प्राप्त हुआ है। आचार्य श्री अभ्यागतों, सत्संग प्रेमियों एवं दर्शनार्थियों से बड़े प्रेम से मिला करते हैं। ये उनकी शंकाओं एवं जिज्ञासाओं का धैर्यपूर्वक और बहुत अच्छी तरह समाधान क्या करते हैं। अभ्यागतों के आवास, जलपान, भोजन आदि का भी ये बहुत अधिक ख्याल रखते हैं। अपने पास आए हुए विशिष्ट लोगों को ये कुर्सियां भी बैठने के लिए दिलाते हैं। आचार्य श्री छोटा मोटा काम भी करने में संकोच नहीं करते। कभी कभी ये झाड़ू लेकर स्वयं कमरे की सफाई करने लग जाते हैं। स्वच्छता इन्हें बहुत अधिक प्रिय है। रहने के स्थान, बिछावन, पहनने ओढ़ने के वस्त्रों और घर के सामान को ये सदैव स्वच्छ पवित्र देखना चाहते हैं। आवास की वस्तुओं को ये सजा कर रखते हैं और सेवकों से भी रखाते हैं। आचार्य श्री बड़े ही सरल, नम्र, सहनशील, ईर्ष्या द्वेष रहित, धैर्यवान, व्यवहार कुशल और मधुर बोलने वाले हैं। ये सदैव सत्य सुहाता वचन बोला करते हैं। अकारण किसी का दिल दुखाना इनके स्वभाव में नहीं है। प्रत्येक दिन ये आश्रम अहाते में परिभ्रमण करके आश्रम की व्यवस्था की देखरेख क्या करते हैं और आश्रम वासियों को उचित निर्देश भी दिया करते हैं। इन्होंने आश्रम में भवन निर्माण संबंधी कई कार्य किए हैं जो बड़े ही प्रशंसनीय है। आचार्य श्री के आचार्य पद पर आसीन होने के पूर्व ही मैं कुप्पा घाट आश्रम में रहना छोड़कर संत नगर के अपने निजी आवास में अस्थायी रूप से रहने के लिए आ गया था। जब आचार्य श्री आचार्य पद पर आसीन हुए तो कुछ आश्रम वासियों को साथ लेकर इन्होंने मुझसे एक दिन कहा, आप पुनः आश्रम आकर रहें, अब आपसे कोई काम नहीं लिया जाएगा, आप यहाँ मनमाने ढंग से रहें, पढ़े लिखें और सत्संग भजन करें। आपको रहने और खाने पीने की कोई दिक्कत यहाँ नहीं होगी। प्रेम, सद्भाव और आत्मीयता से परिपूर्ण आचार्य श्री की वाणी सुनकर मैं उनके चरणों में घुटने टेक कर प्रणाम किया और हाथों को जोड़कर उनसे कहा, बाबा, मैं आपका बड़ा ऋणी हूँ। आप इसी प्रकार मुझ पर अपना स्नेह बनाए रखें। संत नगर में मुझे किसी प्रकार की असुविधा नहीं है। मैं तो आप लोगों के दर्शन के लिए प्रतिदिन पूर्वाह्न में आश्रम आ ही जाता हूँ। इस पर आचार्य श्री बोले, ठीक है, आप जहाँ रहें प्रसन्नता से रहें। गुरुदेव से मेरी ऐसी प्रार्थना है। आचार्य श्री के संपर्क में मैं लगभग चौवालीस वर्षों से हूँ। ये सदैव मेरे प्रति सद्भावी, सहानुभूतिशील और स्नेहशील बने रहे। ये मेरा ख्याल रखना कभी नहीं भूलते। बीच बीच में ये मेरी खोज खबर अवश्य लिया करते हैं। हम दोनों के प्रेम संबंध में आज तक कभी थोड़ी भी दरार नहीं पड़ी। आश्रम से संतों के भक्ति पदों का एक संकलन प्रकाशित हुआ करता है। उसका नाम है संत मत भजन माला। एक बार सवाल खड़ा हुआ कि इस संकलन में छोटेलाल जी के भजन छपने चाहिए या नहीं। आचार्य श्री ने कहा, हाँ, छपने चाहिए। छोटेलाल जी के भजन गांव नगर में सत्संगी लोग गाया करते हैं। एक मूर्तिकार पत्थर के एक टुकड़े को छेनी हथौड़ी के द्वारा देव मूर्ति का रूप देता है और उसे मंदिर में स्थापित करके लोक पूज्य बना देता है।
इसी प्रकार किसी शिष्य को सर्वपूज्य और जगत प्रसिद्ध कर देना संत सदगुरु के दाएं बाएं हाथ का खेल है, क्योंकि संत सदगुरु परमात्मा का साक्षात्कार करके परमात्मा की तरह सर्वसमर्थ हो गए होते हैं। आवश्यकता है शिष्य सच्चे मन से उनकी सेवा करता रहे। सतगुरु दाता सर्व के तू कृपिन कंगाल, गुरु महिमा जाने नहीं फंसो मोह के जाल। भक्ति सहजो भक्तिन सहजो बाई। गुरुदेव की सेवा करने का ही यह फल है कि आज आचार्य श्री गुरु पद पर प्रतिष्ठित हो गए हैं। गुरु की संगति में गुरु हो जाना आश्चर्यजनक बात नहीं है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने अपनी दोहावली में ठीक ही कहा है, गुरु संगति गुरु होई सो, लघु संगति लघु नाम। गुरुदेव से मेरी प्रार्थना है कि आचार्य श्री स्वस्थ रहकर संस्था, समाज और देश की आध्यात्मिक सेवा करते रहे। श्री सदगुरु महाराज की जय।